तो सबसे पहले team Millat High School, फिर मसूद सिकंदर पठान और Rafiuddin बॉयज़। मैं अब्दुल्ला और उमैद से गुजारिश करूंगा कि इस राउंड की कार्रवाई को आगे बढ़ाएं।
तो ठीक है, राउंड का आगाज़ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से करते हैं। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, पहला सवाल Millat High School से, ये रहा आपके स्क्रीन पर। भारत के किस वज़ीर आज़म को पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड निशान पाकिस्तान दिया गया? और
Morarji Desai.
अरे हाँ, सेकंड ऑप्शन दिया है इन्होंने मुराद जी देसाई। ये फ्रीज कर दिया गया, देखते हैं सही है या नहीं। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब है मुराद जी देसाई।
अगला सवाल टीम मसूद सिकंदर पठान के लिए ये रहा। जर्मन फ़लसफ़ी कार्ल मार्क्स का ताल्लुक किस मुल्क से था? आपके ऑप्शन है रूस, यूनान, Germany, France.
Option three Germany.
Germany. देखते हैं ये जवाब सही है या गलत। बिल्कुल सही जवाब।
Team Rafiuddin बॉयज़ के लिए अगला सवाल, हैरत अंगेज़ वाक़यात पर मुबनी फसाना अजायब किस अदबी शाहकार है?
किसका?
किसका अदबी शाहकार है? Option Rajat Ali Beg Sarwar, Mir,
Option number one Rajab Ali Baig Saror.
अच्छा option number one Rajab Ali Beg Sarwar को फ्रीज किया जाए। देखते हैं जवाब सही है या नहीं। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब है।
अगला सवाल टीम Millat से ये रहा। अगस्त दो हज़ार अठारह में मोबाइल नेटवर्क की किन दो मशहूर कंपनियों का इंजमाम हुआ? कौन सी दो कंपनियां आपस में मर्ज हुई? Vodafone Docomo, Airtel Docomo.
Option number three Vodafone और आइडिया।
वोडाफोन और आइडिया। क्या बात है। देखते हैं इसका सही जवाब, और ये बिल्कुल सही जवाब।
अगला सवाल team Masood Sikandar Pathan high school से, इनमें से कौन सा शहर जर्मनी में नहीं है? और आपके ऑप्शन है Munich, Frankfurt, Hamburg, Houston.
Option A
Option
Option A Munich,
one.
option one Munich. देखते हैं सही है या नहीं। जी नहीं, हाउस्टन है सही जवाब, option number four.
Houston था उसका सही जवाब। अगला सवाल टीम Rafiuddin बॉयज से ये रहा। इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को किस मशहूर लीडर को कत्ल किया गया था? राजीव गांधी, इंदिरा गांधी, महात्मा गांधी, इनमें से कोई नहीं।
नंबर दो इंदिरा गांधी।
नंबर दो इंदिरा गांधी। बहुत ही एतमाद के साथ ये जवाब दिया गया है। देखते हैं, बिल्कुल सही जवाब है ये।
अगला सवाल टीम Millat.
Audio visual,
अच्छा, multiple Choice question का राउंड ख़त्म हुआ है और ये राउंड के आखिर में Millat हाई स्कूल का स्कोर है twenty, Masood Sikandar Pathan high school का स्कोर है टेन और Rafiuddin बॉयज़ High School का स्कोर है ट्वेंटी।
audio visual.
तो next round audio visual.
Masood Sikandar Pathan को थोड़ा और ध्यान लगाना होगा। तो सबसे पहला सवाल टीम Millat से ये रहा, इस मैथमेटिशियन को पहचानिए।
Doctor C V Raman.
Doctor C V Raman. Sure? आप ऑडियंस से आवाज़ आ रही है मुझे।
Srinivasa Ramanujan, sorry Srinivasa Ramanujan.
Srinivasa Ramanujan, देखा जाए ये बिल्कुल सही जवाब है।
Ramanujan.
थोड़ा ऑडियंस से कुछ डिस्टर्बेंस हो रहा है, थोड़ा उस बात का ख्याल रखा जाए, क्योंकि यहाँ पर ऐसा ना हो कि मीन्स आपकी मेहनतों से कोई गलत टीम जीत जाए या कोई सही टीम हार जाए। ठीक है, टीम MSP की तरफ बढ़ते हैं, उनके लिए तस्वीर पेश की जाए। इस मशहूर शख्सियत को पहचानिए, इनका नाम। पाँच सेकंड है सिर्फ, निगेटिव मार्किंग नहीं है। यहाँ पर आपका वक्त खत्म होता है। आ, देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। Sunil Bharti Mishal. Next Mishal sorry Rafiuddin boys से उनका सवाल ये रहा। आ, हिंदुस्तानी सिनेमा के इन मशहूर मशहूर हस्ती का नाम बताइए।
Shabana Azmi.
Shabana Azmi, confirm? देखते हैं इसका सही जवाब, और ये बिल्कुल सही जवाब है। देखकर ऐसा लग रहा है Team Rafiuddin और Millat साथ साथ ही आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, अगले अगली तस्वीर टीम Millat के लिए। ये किस बैंक का लोगो है?
Punjab National Bank.
Punjab National Bank. देखते हैं ये सही जवाब है या गलत। ये बैंक बहुत ही चर्चे में थी, आपको बता दूं। ये है पी एम सी बैंक का लोगो, पंजाब नेशनल बैंक नहीं है वो। तो आपका जवाब गलत है। अब बढ़ते हैं अगली टीम के तरफ, टीम MSP से ये रहा उनका सवाल। आ, इस मशहूर एथलेट को पहचानना है।
Hima Das.
Hima Das. Audience को जवाब नहीं देना, ऑडियंस का राउंड अलग आएगा बाद में। ठीक है, देखते हैं। बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल Team Rafiuddin बॉयज से ये रहा। आ, इस मशहूर शख्स का नाम क्या है?
पाँच सेकंड, कुछ भी नाम ले लीजिए अगर कुछ याद आ रहा हो तो। आपका वक्त खत्म होता है। आप दोनों में से कोई नहीं? देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। Richard Richard Branson. Next question team Millat के लिए ये रहा। आ, इन शख्स को पहचानना है, इनका नाम बताओ। एडवोकेट हैं। निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप जवाब दे सकते हो अगर कुछ जहन में है तो। और यहाँ पे आपका वक्त ख़त्म होता है, तो सही जवाब देखते हैं। सही जवाब है आ, आ, मजीद मेनन मेमन। आ, अगला सवाल team M S P के लिए ये रहा। इस सवाल में सी बी ए का जाविया कितने दर्जे का बनेगा? आपका वक्त शुरू होता है। सी सी बी ए
नब्बे दर्जे का। नब्बे दर्जे।
नब्बे दर्जे। तो देख लीजिए, आपके पास वक्त है अभी भी। अच्छा ठीक है, आपका जवाब गलत है। मैंने आपसे सी ए बी नहीं पूछा, मैंने आपसे सी बी ए पूछा था। सी बी ए, ठीक है। तो अगले अगली टीम की तरफ बढ़ते हैं, Team Rafiuddin बॉयज़ की तरफ। ये रहा आपका सवाल। इस मशहूर एथलेट को पहचानिए।
Mohammad Salah.
Mohammad Salah. बहुत ही जल्दी जवाब दिया गया है, एक सेकंड में। जाहिर सी बात है सही जवाब होगा। देखें, मोहम्मद सलाह बिल्कुल सही जवाब है। अब बढ़ते हैं अगले राउंड की तरफ, जो कि है Sequence Round. इसमें आपको सीक्वेंस बताना रहेगा, आपके सामने सवाल आएगा, बहुत ही सोच समझ कर। और देखिए सवाल पर गौर कीजिए कि सवाल मैं क्या कर रहा हूँ। आपके सामने तस्वीर है, आप फ़ौरन मत बता दीजिए, ठीक है। अभी यहाँ पर आपके लिए सबसे पहले Team Millat जवाब देगी, उनके लिए Sequence Round पेश किया जाए। दिए गए वज़राए मालियात को उनके ओहदे पर फायज़ होने के मुताबिक पहले से बाद की तरतीब में लगाएं। जो अभी हाल में हुआ है उनको आखिरी बाद से पहले की बाद से पहले में लगाएं, ठीक है। जितने वज़ीर मालिया जीते नीचे आ रहे हैं उनको बाद से पहले की तरतीब में लगाना है। तो आपके ऑप्शंस हैं ये: P Chidambaram, Arun Jaitley, C D Deshmukh और जसवंत सिंह। पहले कौन था, उसके बाद कौन, उसके बाद कौन, उसके बाद कौन, इस तरह।
बाद से पहले लगाना है, जो अभी लेटेस्ट में बने हैं उनको पहले, जो पुराने हैं उनको सबसे आखिरी में रखना है। आपका टाइम खत्म होता है।
वैसे आपने कुछ सोचा था क्या?
क्या
Three two four one.
Three two four one. बच्चों ने तो वक्त में जवाब नहीं दिया, फिर भी हम देखते हैं उनका आंसर क्या था।
सही हो जाएगा तो स्कोर ऐड हो जाएगा। ठीक है, चलिए आप
देखते हैं क्या बोला था आपने? Three two four one.
Answer
देखिए, जो हमारा ये सॉफ्टवेयर है उसके मुताबिक अगर हमने इसमें जवाब उन्होंने नहीं दिया है तो ये जवाब गलत हो गया हमारे हिसाब से। अगर हम इसमें तरतीब ऐड करते हैं और अगर वो तरतीब सही निकल गई तो इन्होंने जवाब नहीं दिया फिर भी इसका नंबर उनको चला जाएगा। इसके लिए हम इसका सही जवाब बता नहीं सकते फ़िलहाल।
अच्छा, वो ऑटो कैलकुलेट हो जाता है।
इस बात को देखिए, Sequence Round में आप लोग ये बात जहन में रखिए कि जब तक आपको सवाल समझ में नहीं आता ना, अगर आपको तो आप फ़ौरन पूछिए। ऑप्शन जब तक नहीं आता है तब तक टाइमर स्टार्ट नहीं होता है। तो आपको एक बार सवाल समझ में आ जाए उसके बाद आप कहेंगे तो ऑप्शन आपके सामने आएंगे, फिर टाइमर स्टार्ट होगा। तो तीस सेकंड का वक्फा सिर्फ चार ऑप्शंस को ऊपर नीचे लगाने के लिए काफ़ी है। सवाल पहले आप समझ लीजिए, फिर आप एंकर को कहिए कि हाँ सवाल मुझे समझ में आ गया, फिर हम ऑप्शंस आपके सामने जाहिर करेंगे। तो इस बात का ख्याल रखें।
तो सही तो ठीक है। आगे next question M S P school से। दो हज़ार उन्नीस के महाराष्ट्र असेंबली इलेक्शन में इन सियासी पार्टियों के ज़रिए हासिल करदा सीटों के लिहाज से ज़्यादा से कम की तरतीब में लगाए। आपको सवाल समझ में आ गया?
ज़्यादा से कम की तरफ, जो ज़्यादा है वो पहले।
ज़्यादा से कम, हाँ, जो ज़्यादा है वो पहले, फिर जो कम है वो बाद में, और कम है और बाद में, समझ ठीक है। ऑप्शन जाहिर किया जाएगा। Indian National Congress, Shiv Sena, Samajwadi Party, National Congress Party. Ten seconds.
दो दो चार एक तीन।
दो चार एक तीन।
ठीक है, बिल्कुल सही जवाब, दो चार एक तीन।
और ये सही जवाब। ठीक है, अगली टीम से आ, सवाल पूछते हैं। Team Rafiuddin बॉयज़ के लिए Sequence Round का सवाल ये रहा। ज़ैल के मुतबादिलों के जवाबात को उनकी कीमतों के लिहाज से बड़ी से छोटी की तरतीब में लगाएं। ठीक है, सवाल समझ में आ गया ना? बड़ी तरतीब पहले आएगी। ऑप्शंस दिखाए जाए।
रूट थ्री ट्वेंटी फोर, छः की कुव्वत तीन, छः बटा छः ज़रब छः ज़रब छः, छः जमा छः ज़रब छः, नफ़ी छः ज़रब छः ज़रब zero.
Two three four one.
Two four one.
Two three four one,
Options freeze हो गए हैं। चेक करते हैं कि आपकी दी गई तरतीब सही है या गलत। नहीं।
ये आपकी तरतीब गलत थी। अगला सवाल बज़र का रहेगा। ठीक है, तो बज़र का शुरू का Buzzer Round शुरू करने से पहले एक बार स्कोर बताता चलूँ। Team Millat तीस मार्क्स पर है, तीसरे मकाम पर, जबकि मसूर सिकंदर पठान और Rafiuddin बॉयज़ High School दोनों भी चालीस मार्क्स से लीड कर रही है। अभी टीम एक बार टेस्ट कर लें बज़र। सबसे पहले Team Millat, नंबर आ गया। Team M S P, okay. Team Rafiuddin, ठीक है, बज़र काम कर रहा है।
तो Buzzer Round का पहला सवाल, कुरान मजीद का दिल कही जाने वाली सूरह में कुल कितने रुकू हैं? आपके ऑप्शंस है तीन, सात, पाँच, बारह।
Team Millat, आपको जवाब देना होगा, नेगेटिव मार्किंग है। Team Millat ने बज़र दबाया, लेकिन थोड़ा जल्दबाजी में शायद दबा दिया, जवाब नहीं दे पाए। अब यहाँ पर अगर आपने नहीं दिया जवाब तो भी आपको निगेटिव मार्किंग है। ठीक है, तो देखते हैं फिर इसका सही जवाब क्या है। कुछ कहना है जजेस साहब?
हाँ देखिए, Buzzer Round के बारे में एक बात और बताता चलूँ कि जब Buzzer Round में आप बज़र दबाते हो तो सही जवाब पर आपको बीस नंबर मिलते हैं। आपने गलत जवाब दिया तो माइनस फिफ्टीन यानी पंद्रह नंबर आपके काट लिए जाएंगे, और आपने जवाब नहीं दिया तो माइनस टेन यानी अगर आपने बज़र दबाया है तो आपका नुकसान है, अगर आपने जवाब नहीं दिया तो भी और गलत दिया तो भी, क्योंकि इसका जवाब देने के पर आपको ज़्यादा नंबर भी दिए जाते हैं, बीस नंबर दिए जाते हैं। तो इस बात का ख्याल रखें। तो इस बार टीम Millat High School के दस नंबर काट लिए जाते हैं इस जवाब पर, क्योंकि उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया।
तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आपने ये सोचा होगा कि ये सवाल है कि कुरान मजीद का दिल किस आयत को कहा जाता है, लेकिन सवाल किस हाँ किस सूरे को कहा जाता है। यहाँ पर सवाल थोड़ा सा ट्विस्ट था।
ठीक है, तो अगला बजर का सवाल पेश किया जाए। इनमें से कौन हिंदुस्तान के वज़ीर कानून रह चुके हैं? ऑप्शंस हैं मुख्तार अब्बास नकवी, कपिल सिब्बल, शीला दीक्षित और प्रकाश जावड़ेकर। ओके, Team Millat फिर से चांस लेते हुए
Second Kapil Sibal.
Kapil Sibal. Millat, team Millat का सवाल है कपिल सिब्बल, देखते हैं। और ये बिल्कुल सही जवाब। इसके साथ ही टीम Millat अब बाकी टीमों के बराबर आ चुकी है। बच्चों की हौसला अफजाई कीजिए थोड़ा। ठीक है, तो अगला सवाल देखते हैं टीम बजर के लिए।
Shiv Sena, National Congress Party, Indian National Congress Party, इन पार्टियों ने किस अलायंस के नाम से महाराष्ट्र में हुकूमत बनाने का दावा पेश किया था? और हम सब जानते हैं बना भी चुके हैं। तो महाराष्ट्र किसान समिति, महाराष्ट्र प्रोग्रेस। अच्छा, तो बजर यहाँ पे दबा दिया है Team M S P ने ऑप्शंस पढ़ने से पहले, तो आप बता सकते हैं।
Option number three Mahavikas Aghadi.
Option number three Maharashtra Vikas Aghadi, ये है, फ्रीज कर दिया गया है, देखते हैं सही है कि नहीं। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब है। M S P स्कूल को इस सही जवाब के लिए ट्वेंटी मार्क्स मिलते हुए।
लेटेस्ट सवाल था एकदम। ठीक है, देखते हैं बजर में अगला क्या। इस शेर के शायर का नाम बताना है। चला जाता हूँ हंसता खेलता मौजे हवादिस से, अगर आसानियाँ हो जिंदगी दुश्वार हो जाए। आपके ऑप्शंस हैं असगर गोंडवी, मीर तकी मीर, जीर जिगर जिगर मुराद आबादी, जोश मलीह आबादी। शेर सुना होगा सबने, टाइम कम है, किसी भी टीम ने चांस नहीं लिया। ठीक है, यहाँ पर अभी भी M S P सबसे लीड कर रही है। ठीक है, ये आखिरी सवाल था, एक और है। अच्छा, ये आखिरी सवाल है। ठीक है, तो Buzzer Round के लिए अगला सवाल ये रहा। एक अमरीकी डॉलर फिलहाल इनमें से किस रेंज के इंडियन रुपया के मसावी है? आपके ऑप्शंस हैं sixty to sixty four, sixty four to sixty nine. यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि team Rafiuddin boys seventy two seventy four, बहुत ही एतमाद के साथ इस सवाल का जवाब दिया गया है Team Rafiuddin बॉयज़ के ज़रिए।
Seventy two seventy four.
ज़रा देखते हैं हम ये सही जवाब है या गलत।
क्योंकि अगर अगर ये जवाब सही होता है तो यहाँ पर मेरे ख्याल से ये टाई हो जाएगा, राइट? दोनों भी टीम साठ साठ हो जाएगी। और अगर गलत होता है तो फिर वो माइनस फिफ्टीन, यानी आप तीसरे मकाम पर आ जाएंगे। चलो देखते हैं, वक्त ज़ाया ना करते हुए बच्चों का एक्साइटमेंट। और ये सही जवाब है। यहाँ पर एक दिक्कत थोड़ी हमारे लिए ये हो गई है कि ये मुकाबला टाई हो गया है। टाई का मतलब अभी जो जो दो फातेह टीम है वो है Rafiuddin, और है क्या सवाल? Rafiuddin बॉयज़ और M S P, दोनों ही इस मुकाब मुकाबले की फातेह हैं। नहीं, वो जब रीसेट किया जाता है तब इसमें से आवाज़ आती है, ठीक है। तो Rafiuddin और M S P दोनों को बहुत बहुत मुबारक हो। टाई का टाई के बारे में आपसे आपको हम जल्दी ही बताते हैं। यहाँ पर एक काम करते हैं हम लोग, यहाँ पर हम एक बार Buzzer Round फिर से चलाते दोनों फातेह टीम के बीच में, क्योंकि अभी देखिए यहाँ पर मुकाबला जो है टाई हो चुका है। आप दोनों के मार्क्स सिक्सटी है और टीम Millat का मार्क्स फोर्टी है। तो आप दोनों से बजर के कुछ सवालात की जाए जाएंगे। जिस टीम ने सबसे ज़्यादा जवाब दिया वो टीम इस मुकाबले की फातेह होगी।
देखिए बजर का आप दोनों के पास चांस है। एक सवाल पूछा जाएगा, चार ऑप्शन मैं बोलूँगा, कहीं आपको दिखाई नहीं देगा, गौर से सुनना है और ऑप्शन भी गौर से सुनने हैं। बजर दबाएंगे, गलत रहा या अगर आप नहीं देते हैं तो आप दस मार्क्स पीछे चले जाएंगे। बजर दबा के अगर आप सही देते हैं तो आप जीत जाएंगे। मतलब ये है कि आपने बजर दबाया तो आपको आंसर करना है, सही रहा तो आप आगे जाएंगे, गलत दिया आपने तो आप पीछे जाएंगे। तो एक बार ट्रायल ले लेते हैं, रीसेट करके चेक कर ले। सर एक ही सवाल, बजर का एक ही सवाल, जो भी टीम आंसर देगी उसके लिए सही या तो गलत, एक ही सवाल रहेगा आप लोगों के लिए। सवाल सुन लीजिए सर, साठ रहेंगे लेकिन जो लेकिन सर फिर उसमें अगर नहीं होंगे तो हम मार्क्स कैसे बढ़।
देखिए देखिए हाँ, एक काम करते हैं, एक ही सवाल पूछा जाएगा, इस सवाल का ऑप्शन नहीं है।
सर मैं समझा आपका मतलब कि अगर गलत देते हैं तो साठ से कम नहीं होना चाहिए, इन शॉर्ट ये कहना है आपका, बराबर। लेकिन सर Buzzer Round है, अगर माइनस नहीं करेंगे तो जो टॉप थ्री हमको निकालना है।
तो सर अगर मैं सेफ साइड ये बोलूँ तो वो आंसर ही ना करे, फिर ऐसा हो जाएगा साठ पे ही रहे वो, उस पे रहे वो। रिस्क लेंगे सर तो कम या ज़्यादा तो होगा उसमें, रिस्क अगर लेंगे तो कम या ज़्यादा होगा उसके अंदर। तो साठ साठ दोनों है। अगर आप बजर दबा के गलत देते हो आंसर तो माइनस फिफ्टीन होगा, ये याद रखिए। जो बजर का रूल पहले था वही रूल अभी रहेगा। बजर दबा के आप कुछ आंसर नहीं देते हो तो माइनस टेन होगा, और बजर दबा के आप सही देते हो तो आपका एटी हो जाएगा, आप वैसे भी क्वालिफाई हो जाओगे। दूसरी टीम नहीं देते हैं तो उसका साठ ही रहेगा, ठीक है। तो कोई सिर्फ यहाँ पे दस सेकंड का टाइम देख लेगा कि ऑप्शन में वर्बली बोलना पड़ेगा हमें यहाँ पे, नहीं फिर वो आंसर नहीं कर पाएंगे, ऐसा रहेगा। इसलिए तो कोई दस सेकंड का टाइमर अगर लगा दे किसी की घड़ी पे, या जिया अपनी घड़ी पे आप लगा दे अगर, तो जब मैं ऑप्शन कहूँ तब वो फिर टाइमर चालू होगा दस सेकंड का।
जैसा कि वाइल्ड कार्ड का रूल है कि अगर कोई टीम क्वालिफाई नहीं भी कर पाती है तो भी उसके पास एक चांस रहता है वाइल्ड कार्ड में आने, जिसका वाइल्ड कार्ड का टीम का इंतखाब किया जाता है उनके मार्क्स पर। तो अगर किसी टीम को आप दोनों अगर ये सोचते हैं कि हमको सिक्सटी से नीचे नहीं होना है, है ना, अगर आपको जवाब आ रहा है तो आप जवाब दे दीजिए।
ठीक सर। मुखलिस मधु सर और शफ़ी मुखलिस साहब, एक बात हमारे मेंबर्स के बीच में आई है, क्योंकि ये Tie Breaker है, तो जो फैसल भूरे सर ने कहा वो भी हमें अभी लग रहा है कि अगर Tie Breaker है तो ये सिर्फ Tie Breaker है। तो अगर कोई अगर टीम आंसर गलत देती है तो उसका साठ मार्क्स जो है उसको बरकरार रखेंगे, और जो दूसरी टीम है उसको फातेह करार दे दिया जाएगा। साठ मार्क्स जो है उसका वहाँ पे बरकरार रखा जाएगा, और जो दूसरी टीम रहेगी उसको फातेह करार दे दिया जाएगा, ताकि आगे जो है उसको आसानी हो, इतना उन्होंने जो मेहनत की है वो रायगा ना जाए। हाँ अच्छा अच्छा, जो गलत देगा वो बाहर है और जो जवाब देगा वो आगे है।
सर एकदम सर आसान सा है, जिस टीम ने जवाब दिया वो अगर सही जवाब दिया तो वो फातेह है, और गलत जवाब दिया तो आप, हार जाएगी वो।
ठीक है, आपका बजर के एक बार चेक कर लिया जाए, से आप कुछ ना दबाएं, जो टीम Maloomat है रीसेट किया जाए। पहले टीम टू, Team M S P सही है, उसके बाद Team Rafiuddin boys आप दबाएं, टीम सही है, ठीक है।
एक मिनट
तो यहाँ पे गौर से सुनिएगा सवाल, जब मैं ऑप्शन बोलूँ, अच्छा है किसका किसका था, ठीक है ना, तो एक बार चालू करेंगे, वो चालू करके बताएंगे।
ठीक है, तो जिया ध्यान रखें, जब टाइम ख़त्म हो जाए तो बता दीजिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन आ, मेरा क्वेश्चन ख़त्म होने के बाद जब मैं ऑप्शन बोलूँ तब वो आ, सिलसिला चालू होगा टाइमर का। गौर से सुनिएगा सवाल। मशहूर आउटलेट के एफ सी में के का फुल फॉर्म क्या है? Kingston, Kelvin, Kentucky, Connaught. Kingston, Kelvin, Kentucky या कैनॉट। टाइम आपका शुरू हो चुका है,
दो सेकेंड, एक टाइम खत्म होता है यहाँ पर।
ठीक है। दूसरा सवाल,
अब दोनों भी टीम नहीं ले रही है चांस।
क्वेश्चन बहुत कम है हमारे पास, किसी को दो हजार दबाना पड़ेगा।
दबाना नहीं है गलती से भी।
रीसेट किया गया है। दूसरा सवाल, हिंदुस्तान, अच्छा
अच्छा रुक, मैं बोलता।
टाई होता है तो वो हमारे लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ठीक है, तो दस सेकंड यहाँ पे लगा दिया गया है। हिंदुस्तान के साबिक वजीर आजम एच डी देवेगौड़ा का आबाई ताल्लुक किस रियासत से है? आपके ऑप्शन है केरला, तमिलनाडु, उड़ीसा, कर्नाटक। देवेगौड़ा के आबाई ताल्लुक किस रियासत से है? ऑडियंस जवाब ना दे, वक्त शुरू हो चुका है आपका। कर्नाटका सही आंसर है इसका। वो रिस्क हमारे लिए बढ़ता जा रहा है जी। ठीक है, तीसरा सवाल बजर का,
चलिए फिर से टाइमर लगाते हैं। ठीक है, स्टार्ट किया जाए।
हिंदुस्तान के मौजूदा अटॉर्नी जनरल का नाम क्या है? आपके ऑप्शंस है मिलन के बनर्जी, किरियन रावली, के के वेणुगोपाल राव या मुकुल रोहतगी।
ऑडियंस प्लीज,
नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक।
यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि दोनों भी टीम चांस नहीं ले रही है। तीन सवाल हो चुके हैं अभी तक। नहीं तरीका तो यही।
कि अभी तीन सवाल हो गए, दोनों टीमों ने इसको अटेम्प्ट भी नहीं किया है। तो मैं एक बार शब्बीर फारूकी साहब से पूछना चाहूँगा कि कब तक ऐसा किया जाए कि लोग अटेम्प्ट नहीं करें।
ये Tie Breaker कब ब्रेक होगा सर? ये
देख
ठीक है ठीक है मैम, वो मैं सोच रहा हूँ, दो मिनट सिर्फ दो मिनट।
देखिए शब्बीर फारूकी साहब बताएंगे कि ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, क्योंकि ऐसे तो Tie Breaker कभी ब्रेक ही नहीं होगा और प्रोग्राम आगे ही नहीं बढ़ेगा। दोनों ही टीम जो है वो अटेम्प्ट करने के लिए तैयार ही नहीं है। शब्बीर साहब बताएंगे कि ऐसे क्या किया जाए, सिंपल क्वेश्चन भी किया जाए या फिर इनको ही कहा जाए कि तीन चार पाँच सवाल के बाद इन दोनों टीम को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए।
आप आपके लिए एक थोड़ा सी आसान क्वेश्चन हमने निकाला है, तो
मैं मैं क्या कहूँ इसमें, मैं इसलिए कुछ नहीं कह सकता, यानी बहैसियत रेफरी या जज के तौर पे मैं काम नहीं कर सकता यहाँ, मैं उसके लिए एलिजिबल अपने आप को नहीं समझता हूँ क्योंकि एक टीम हमारी स्कूल की है, तो बेहतर है कि मैं अपना फैसला महफूज रखूँ।
कि आपकी स्कूल है सर। सही बात है, <laughs> सही बात है सर, वो तो बात सही है। नहीं सर, एक सवाल हमने बनाया है, इन शॉर्ट हम आपसे एक फुल फॉर्म पूछेंगे, मैं इनिशियल्स बोलूँगा, गौर से सुनना है आपको। हाँ
देखिए शाहजहां मौलाना साहब ने एक बहुत अच्छी बात कही है, वो आपके सामने रखेंगे।
देखिए, तमाम टीमें जो सेमीफाइनल में आने वाली है वो अपने स्कोर के मुताबिक आने वाली है। यहाँ से जो क्वालिफाई करके गए हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसमें से सारी टीम सेमीफाइनल में आएगी। जो टीम सेमीफाइनल में आने वाली है वो अपने इंडिविजुअल स्कोर पे आने वाली है। तो ऑर्गेनाइजेशन से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि ये टीम को अभी आप दोनों को क्वालिफाई करके यहाँ से भेज दीजिए।
सर, एक
एंड में जो आपके टोटल्स होगी सर सारे टीम की, जैसे आप मैक्सिमम वाइल्ड टीम जो लेने वाले हैं वो मैक्सिमम मार्क्स से लेने वाले हैं, तो उसमें जो इसमें आएगा वो उसमें चला जाएगा ऑटोमेटिकली, इसमें किसी का नुकसान नहीं है।
हाँ बराबर बराबर है सर। आ, सर आपका सजेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लेकिन सिर्फ एक हमारी रिक्वेस्ट है कि एक सवाल हमारे जहन में आया है, एक सवाल हो जाए, अगर वो नहीं देते तो फिर आपके आ, जो सजेशन है उसके ऊपर अमल किया जाएगा। <laughs> नहीं सर, कैसा है कि इजी हो जाए पैटर्न, उसके लिए फुल फॉर्म पूछा जाएगा, ऑप्शन नहीं रहेगा, बहुत इजी है।
पर लगा दो।
और ऑडियंस बराए मेहरबानी आंसर ना दे।
हो सकता है कि सवाल बहुत आसान हो लेकिन आप लोगों को कहूत में पूछा जाएगा, यहाँ पर इनको खेलने दीजिए,
रीसेट हुआ है तो ध्यान से, तीन उसके इनिशियल्स है, आपको बताना उसका फुल फॉर्म क्या है।
ठीक है।
J N U. Team Rafiuddin boys ने यहाँ पे बजर दबाया है। अब अगर आप सही देते हैं तो आप आगे जाएंगे, गलत देते हैं तो आप साठ मार्क्स के साथ में ऑडियंस की तरफ जाएंगे। वक्त जे एन यू, वक्त शुरू हो चुका है, जल्दी आपको देना पड़ेगा। ठीक है, Tie Breaker है, उसके लिए वो चांस दे सकते हैं।
वो वक्त खत्म हो चुका है।
Nehru university.
time यहाँ पे
Nehru university.
ये
नहीं नहीं ऑडियंस नहीं।
अभी बेटा ऐसा है कि वक्त ख़त्म हो चुका था और आपने दस सेकंड का टाइम ले लिया था। दस सेकंड हमने रखा ही इसलिए था कि उसके अंदर आपको जवाब देना है। जो आपने कहा था वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, ऐसा पूरा था, जे एन यू। तो यहाँ पे टीम M S P को जो है फातेह करार दिया जाता है। हमें नहीं लगता कि शायद यहाँ पे कुछ गलती हुई है। जो था हमने टाइम रखा था, हमने आपको बताया था कि अगर आप गलत देते हैं, सही नहीं देते हैं तो उसका आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे टीम M S P को बहुत बहुत मुबारक कि आप सेमीफाइनल में आते हैं। आपके पास अभी भी चांस है, साठ मार्क्स के साथ टॉप जो थ्री टीम है उसके अंदर आपको एक मौका मिल सकता है। और टीम आ, Millat का चालीस मार्क्स था, तो वो अभी फ़िलहाल आपको भी एक चांस है, वो देखना पड़ेगा कि बाकी आ, जो बारह टीम है उनके क्या स्कोर है। तो यहाँ पे ये राउंड ख़त्म होता है।